गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। पिछले क्लास में हम लोगों ने कैपेसिटर्स और कैपेसिटर्स के कुछ बेसिक्स के बारे में जानकारी प्राप्त किया था। यह देखा था कि capacitor में कौन-कौन सा मुख्य फार्मूला होता है, इसके बारे में भी हम लोगों ने पढ़ा था। आज के इस क्लास में हम लोग connectionofcapacitor और capacitor का वैल्यू निकालना सीखेंगे, इसलिए आप लोग ध्यानपूर्वक इन दोनों पॉइंट्स को सुनेंगे, क्योंकि यह दोनों पॉइंट्स एग्जाम के व्यू से काफ़ी ही इम्पोर्टेंट है। सबसे पहला पॉइंट हम लोग स्टार्ट करते हैं आज, connectionofcapacitor। जैसा कि हम लोग इसके पहले जो चैप्टर पढ़े थे रेसिस्टर, उस रेसिस्टर में भी हम लोगों ने देखा था कि रेसिस्टर को दो तरह से जोड़ा जाता है, सीरीज कनेक्शन और पैरेलल कनेक्शन। ठीक उसी तरह से capacitor को भी दो तरह से जोड़ा जाता है, सीरीज कनेक्शन और पैरेलल कनेक्शन। सीरीज कनेक्शन में एक capacitor का दूसरा सिरा दूसरे capacitor के पहले सिरे से, दूसरे capacitor का दूसरा सिरा तीसरे capacitor के पहले सिरे से जुटा होता है। इस कनेक्शन में कुल capacitor का मान घट जाता है, अर्थात one by C T is equal to one by C one plus one by C two plus one by C three. इसी तरह से जितने भी capacitor पैरेलल में लगेंगे सभी को हम लोग इस फार्मूला से ज्ञात कर सकते हैं। अगर सभी प्रतिरोध का मा-, सभी capacitor का मान एक समान है, उस स्थिति में हम लोग डायरेक्ट एक फार्मूला है जिसको हम लोग C T is equal to C by N कहते हैं। जैसे मान लेते हैं कि तीस-तीस माइक्रोफैराड का तीन capacitor सीरीज में जुटा है, इक्विवेलेंट प्रतिरोध ज्ञात करना। डायरेक्ट हम लोग C T is equal to C by N का फार्मूला यूज करेंगे। सी के जगह थर्टी लिखेंगे और एन के जगह चूंकि तीन capacitor सीरीज में जुटा है इसलिए एन के जगह थ्री रखेंगे। Thirty divided three is equal to ten microfarad. इस फार्मूला से समय का बचत काफ़ी ज़्यादा होता है। और इसके अलावा हम लोग one by C T is equal to one by C one plus one by C two plus one by C three के फार्मूला पर भी इस मान को रख कर करके इसका इक्विवेलेंट निकाल सकते हैं।
इस कनेक्शन में कुल capacitor का वोल्टेज आपस में जुट जाता है, लेकिन टोटल वोल्टेज से ज़्यादा नहीं होता है तथा सभी capacitor से प्रवाहित होने वाला करंट एक समान होता है, जिसके कारण सभी में Q एक समान होता है। अब हम लोग दूसरे कनेक्शन के बारे में देखते हैं। इस कनेक्शन में capacitor को पैरेलल में जोड़ा गया है। जैसा कि हम लोग पहले भी रेसिस्टर में पढ़ चुके हैं, ठीक उसी प्रकार से capacitor में भी सभी capacitor का एक सिरा यदि एक साथ जुटा हो और सभी capacitor का दूसरा सिरा यदि एक साथ जुटा हो तो उस कनेक्शन को पैरेलल कनेक्शन कहते हैं। इस कनेक्शन में सभी capacitor के पास वोल्टेज का मान एक समान होता है, लेकिन सभी capacitor में उत्पन्न होने वाला चार्ज, स्टोर होने वाला चार्ज अलग-अलग होता है। जैसे C1 में Q1 charge, C2 में Q2 charge और C3 में Q3 charge उत्पन्न हो गए। इस कनेक्शन में कुल कैपेसिटेंस निकालने का फॉर्मूला है C T is equal to C one plus C two plus C three. अर्थात मान लेते हैं कि अगर 10-10 माइक्रोफैराड का तीन capacitor सीरीज में जुटा है तो उसका इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस हो जाएगा 10 प्लस 10 प्लस 10 माइक्रोफैराड, अर्थात 30 माइक्रोफैराड। डायरेक्ट फार्मूला एक है जिससे हम लोग का समय बचत होता है, लेकिन डायरेक्ट फार्मूला उसी अवस्था में हम लोग यूज करते हैं जब सभी capacitor का मान एक समान हो। अगर सभी capacitor का मान एक समान नहीं रहे तो सीरीज कनेक्शन या पैरेलल कनेक्शन में डायरेक्ट फार्मूला का यूज नहीं करेंगे। तो पहले हम लोग सीरीज कनेक्शन के डायरेक्ट फार्मूला के बारे में पढ़ चुके थे। अब हम देखते हैं पैरेलल कनेक्शन में डायरेक्ट फार्मूला क्या है। तो C T is equal to N into C T या सी। जैसे मान लेते हैं कि 10-10 माइक्रोफैराड का तीन capacitor है तो एन के जगह 3 रखेंगे और सी के जगह 10, तो 3 into ten is equal to thirty microfarad. इस कनेक्शन में हम लोग यह देखते हैं कि capacitor का मान आपस में जुट जाता है, अर्थात capacitor का मान बढ़ता है।
हम लोग दूसरे तरफ यह कह सकते हैं कि रेसिस्टर में सीरीज में मान बढ़ता था, पैरेलल में मान घटता था, जबकि capacitor में सीरीज में मान घटता है और पैरेलल में मान बढ़ता है। लेकिन यहाँ एक चीज़ ध्यान देने वाला बात है जो हमेशा क्वेश्चन में पूछा जाता है, अगर capacitor को पैरेलल में जोड़ते हैं तो उसके वोल्टेज पर क्या प्रभाव पड़ता है। तो सबसे कम वैल्यू का जो वोल्टेज का capacitor होता है, कुल वोल्टेज उतना से ज़्यादा हम लोग नहीं देते। जैसे 10 माइक्रोफैराड 25 वोल्ट, 10 माइक्रोफैराड 35 वोल्ट और 10 माइक्रोफैराड 50 वोल्ट का तीन capacitor पैरेलल में लगा है, तो इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस हो गया 30 माइक्रोफैराड, लेकिन वोल्टेज वहाँ पर मात्र होगा सबसे कम जो था 25 वोल्ट, तो कुल कैपेसिटेंस का मान भी हम लोग 25 वोल्ट ही रखेंगे, क्योंकि capacitor जो होता है वो वोल्टेज के अनुसार होता है। अगर इसमें हम लोग इसके वर्किंग वोल्टेज से ज़्यादा देते हैं तो capacitor ब्लास्ट कर सकता है। इसलिए capacitor में अगर किसी capacitor पर 25 वोल्ट लिखा हुआ है तो उसका 1.5 टाइम अर्थात 37.5 वोल्ट से ज़्यादा जैसे ही उसमें सप्लाई देंगे capacitor ब्लास्ट हो जाता है। तो इस connectionofcapacitor में हम लोग सीरीज और पैरेलल फार्मूला के बारे में समझा। आगे के वीडियो क्लासेस में हम जो बहुत जल्द प्रारंभ होने वाला है उसमें हम जितने भी इस टॉपिक के न्यूमेरिकल है उन सभी न्यूमेरिकल्स को आप लोग को बोर्ड पर शेयर करेंगे। नेक्स्ट जो टॉपिक है आज का वह है capacitor में वैल्यू ज्ञात करना। किसी भी capacitor में उसका वैल्यू चार प्रकार में से किसी एक प्रकार में लिखा हुआ होता है, जिसे हम लोग डिजिट, माइक्रोफैराड, पिकोफैराड और कलर के नाम से जानते हैं। लेकिन ये कोई ज़रूरी नहीं है कि जिस रूप में उसका मान लिखा हुआ हो मार्केट में हम लोग को उसी नाम का capacitor मिले। तो हम लोग capacitor का इक्विवेलेंट मान किस तरह से निकालते हैं, आज हम लोग सबसे इम्पॉर्टेंट ये क्लास आपको पढ़ेंगे, इसलिए इसको थोड़ा ध्यान से पूर्वक सुनिएगा।
अगर capacitor पर 102, 101, 103, 104, 203, 204, 472, 474, 502 लिखा हुआ है, अर्थात उस capacitor का मान डिजिट में लिखा हुआ है। यदि किसी capacitor पर जीरो अर्थात वन से कम वैल्यू लिखा हुआ है, जैसे पॉइंट में लिखा हुआ है, जैसे zero point one, zero point zero zero one microfarad, zero point zero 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 one microfarad, इस तरह से अगर लिखा हुआ है तो हम लोग कहते हैं कि उस capacitor का मान माइक्रोफैराड में लिखा हुआ है। यदि किसी capacitor पर हंड्रेड लिखा हुआ है या वन के लिखा हुआ है, टेन के लिखा हुआ है, ट्वेंटी टू के लिखा हुआ है, तो हम लोग कहते हैं कि उस capacitor का मान पिकोफैराड में लिखा हुआ है। capacitor का मान इन तीन के अलावा कलर में भी अंकित होता है और वही कलर चार्ट हम लोग capacitor का मान ज्ञात करने के लिए यूज करते हैं जो हम लोग रेसिस्टर में यूज किए थे। हाँ, यहाँ पर एक चीज ध्यान देने वाला बात है कि capacitor में जो कलर किया हुआ होता है वह दो प्रकार से किया हुआ होता है। एक में पूरा कलर चारों तरफ से किया हुआ होता है और दूसरे में कलर का पतला पतला लाइनिंग खींचा हुआ होता है। तो जिसमें कलर का पूरा भाग चारों तरफ डूबा होता है उस capacitor में सबसे ऊपर वाले कलर से हम लोग मान लिखना शुरू करते हैं। और यदि एक पतले लाइन के रूप में कलर किया हुआ है तो टर्मिनल्स के नज़दीक जो रंग होते हैं वो पहला रंग कहलाता है। अब हम लोग यहाँ पर एक चीज़ देखते हैं कि capacitor का मान यदि डिजिट में लिखा हुआ है तो अन्य तीन विधि में हम लोग उसका मान किस प्रकार ज्ञात करेंगे। जैसे यदि किसी capacitor पर 103 लिखा हुआ है अर्थात 103 लिखा हुआ है, इसका मतलब कि वह capacitor का मान डिजिट के रूप में लिखा हुआ है।
सबसे पहला काम हम लोग यह करेंगे कि पहला अंक दूसरा अंक सेम का सेम उतार देंगे और तीसरे डिजिट के अनुसार हम लोग जीरो लिख देंगे। जैसे वन और जीरो को सेम टू सेम उतार देंगे नीचे और थ्री के जगह तीन जीरो लिख देंगे। तो ये हो गया ten thousand ten thousand P F या टेन के पी एफ हम लोग इसको बोल सकते हैं। सेकेंड स्टेप में हम लोग क्या करते हैं, अगर माइक्रोफैराड में उसका मान ज्ञात करना है तो जो पिकोफैराड में मान आया उस मान को 10 लाख से डिवाइड करते हैं और 10 लाख से डिवाइड करने के बाद जो वैल्यू आता है उसको माइक्रोफैराड में लिखते हैं। जैसे दस हज़ार पी एफ को डिवाइड किए 10 लाख से तो हम लोग का बचता है वन बाई हंड्रेड, और जब इसको डेसिमल में निकालते हैं, डिवाइड करते हैं, तो हम लोग पाते हैं zero point zero one microfarad. Third step है कि अगर डिजिट में मान लिखा हुआ है तो अभी तक हम लोग देखें कि पिकोफैराड में, माइक्रोफैराड में किस प्रकार हम लोग उसके मान को ज्ञात करते हैं। थर्ड पॉइंट में हम लोग देखते हैं कि कलर में उसका मान किस तरह से ज्ञात करते हैं। कलर में मान ज्ञात करने का बहुत ही आसान नियम है और वह नियम यह है कि फर्स्ट डिजिट को फर्स्ट कलर, सेकंड डिजिट को सेकंड कलर, थर्ड डिजिट को थर्ड कलर लिखते हैं। अर्थात वन का ब्राउन, जीरो का ब्लैक और थर्ड का ऑरेंज। इस तरह से हम लोग देखें कि डिजिट में अगर वैल्यू लिखा हुआ है तो हम लोग capacitor का मान अन्य तीन विधि में ज्ञात करते हैं। जैसे 103 नंबर का जो capacitor है, अगर उसके जगह मार्केट में टेन के पी एफ या दस हज़ार पी एफ लिखा हुआ capacitor आ रहा है, उसका यूज हम लोग कर सकते हैं। अगर 0.01 माइक्रोफैराड लिखा हुआ मान का capacitor मिल रहा है, उसका भी प्रयोग हम लोग उस जगह कर सकते हैं। और यदि ब्राउन ब्लैक ऑरेंज कलर का capacitor मिल रहा है, उसका भी उपयोग हम लोग कर सकते हैं। सेम इसी तरह से हम लोग अन्य विधि से capacitor का मान अन्य तीन विधि में ज्ञात करते हैं। लेकिन यहाँ पर यह ध्यान देने वाला बात है, एक ही चीज ध्यान देना है कि पिकोफैराड से यदि हम लोग माइक्रोफैराड में निकाल रहे हैं वैल्यू तो 10 लाख से डिवाइड करेंगे, और यदि माइक्रोफैराड से पिकोफैराड में निकाल रहे हैं तो 10 लाख से मल्टीप्लाई करेंगे, यानी गुना करेंगे। तो आज के क्लास में हम लोगों ने connectionofcapacitor और कैपेसिटर्स का वैल्यू ज्ञात करने का नियम पढ़ा। अगले क्लास में हम लोग टाइप ऑफ capacitor, जो कि काफ़ी इम्पॉर्टेंट है और उससे रिलेटेड बहुत से क्वेश्चन बहुत प्रकार से हम लोग के एग्जाम में पूछे जाते हैं, इसलिए नेक्स्ट क्लास जो आपके यूट्यूब पर फ्राइडे को अपलोड किया जाएगा, उस क्लास को अवश्य ध्यानपूर्वक सुनेंगे और नोट करेंगे। आज का क्लास हम लोग यहीं पर स्टॉप करते हैं। Thank you.